Hi, I am Sushmita Banerjee. पिछली बार मैंने रीडिंग के ऊपर वीडियो बनाई थी, अगर आपने वो अभी तक नहीं देखी तो आप जाके चेक कर सकते हो। तो क्या आपको नए नए स्किल सीखना बहुत पसंद है? क्या आप ये स्किल बहुत जल्दी सीखना चाहते हो? तो इस वीडियो को ध्यान से देखना, क्योंकि आज मैं आपको पांच पॉइंट्स बताऊंगी जिससे आप कोई भी स्किल जल्दी सीख सकते हो, चाहे वो लैंग्वेज लर्निंग हो, कोई इंस्ट्रूमेंट प्ले करना हो, कोई क्रिएटिव एक्टिविटी हो, या चाहे बिजनेस स्किल ही क्यों ना हो। तो चलिए शुरू करते हैं। नंबर वन, how much. दोस्तों, कोई भी स्किल सीखने से पहले आपको खुद से पूछना होगा कि आप कितना सीखना चाहते हो। फॉर एग्जाम्पल, अगर आप एक लैंग्वेज बस इतना सीखना चाहते हो कि आप उस लैंग्वेज में कम्युनिकेट कर पाओ, तो आपको बस बेसिक कम्युनिकेटिव वर्ड सीखनी पड़ेगी और टाइम भी कम लगेगा। लेकिन अगर आप उस लैंग्वेज में माहिर होना चाहते हो तो आपको ग्रामर, वोकाबुलरी ये सब सीखने के लिए इस पे ज़्यादा टाइम देना पड़ेगा। So at first ask yourself, how much do you want. Number two, twenty hours rule. एक ऑथर ने अपने बुक पे लिखा था कि कोई भी स्किल में मास्टर होने के लिए हमें उस स्किल पे बस ट्वेंटी आवर्स लगाने पड़ेंगे। <laughs> नहीं, डरिए मत, एक दिन में ही ट्वेंटी आवर्स नहीं। जैसे कि अगर आप उस स्किल को सीखने में एक दिन में वन आवर स्पेंड करोगे तो बीस दिन में ट्वेंटी आवर्स हो जाएंगे। तो आप किसी भी स्किल में मास्टर हो सकते हो बस ट्वेंटी आवर्स स्पेंड करके। लेकिन याद रखना, आप जितना भी टाइम स्पेंड करो उसमें फोकस रहना ज़रूरी है। Number three, be practical. दोस्तों, हम बहुत बार क्या करते हैं कि बस थियोरिटिकली सर्च करते रहते हैं और खुद तो प्रैक्टिस ही नहीं करते। रिसर्च करना ज़रूरी है, लेकिन उससे भी ज़्यादा ज़रूरी है खुद प्रैक्टिस करना। जितना प्रैक्टिस करोगे उतना ही उस स्किल में माहिर होंगे। इसलिए don't only be theoretical, be practical. Number four, avoid distraction. अगर आप बहुत सारे लोगों के बीच और साथ में मोबाइल, लैपटॉप लेके कोई नई स्किल सीखना स्टार्ट करोगे तो कंसंट्रेशन क्या घंटा आएगा? पहले ही ये नई स्किल है, आपको ज़्यादा हार्ड लगेगा तो कंसंट्रेशन भी तो ज़्यादा लगेगा। इसलिए हो सके तो अकेले प्रैक्टिस करो और मोबाइल, लैपटॉप से दूरी बनाए रखो। Number five, learn before sleeping. दोस्तों, सोने से पहले हम जो भी कहते हैं या करते हैं हमें वो ज़्यादा याद रहता है। इसके पीछे साइंटिफिक रीज़न भी है। तो आपको जो भी स्किल सीखना हो आप वो सोने से पहले सीख सकते हो। तो दोस्तों, ये थी मेरी पांच पॉइंट जिससे आप कोई भी स्किल फास्ट सीख सकते हो। आजकल बहुत सारे लोग मल्टीटास्किंग करते हैं, तो क्यों ना आप भी मल्टी टैलेंटेड हो जाओ। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक, कमेंट, शेयर और SUBSCRIBE कर देना और कमेंट में ज़रूर बताना इनमें से कौन सी पॉइंट्स आपको पहले से पता थी। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट ट्यूसडे को। Good bye and keep learning.